दिल्ली में यूपी सरकार के तीन गेस्ट हाउस हैं। यूपी सदन में मुख्यमंत्री, राज्यपाल और दूसरे वी वी I P ठहरते हैं। और यहाँ सरदार पटेल मार्ग पर जो Uttar Pradesh Bhawan, जिसे यूपी भवन कहते हैं, वो विवादों में है। विवादों में इसीलिए है कि इसी के एक कमरे में साउथ की एक अभिनेत्री के साथ यौन शोषण होने का आरोप लगाया गया है। इस मामले में मुकदमा भी दर्ज हो गया है। कुछ लोग इसमें सस्पेंड भी कर दिए गए हैं सरकारी कर्मचारी के। पूरी कहानी हम आपको बताते हैं। आमतौर पर ये जो यूपी भवन है, इसमें यूपी सरकार के लोग और साथ ही जो विधायक, सांसद, पूर्व विधायक और सांसद और दूसरे लोग जो अनुमन हैं वो ठहरते हैं। घटना जो है वो छब्बीस तारीख की है। छब्बीस तारीख को एक महाराणा प्रताप सेना करके एक संगठन है, उसके अध्यक्ष बताए जा रहे हैं राजवर्धन परमार, जो कि हरदोई के रहने वाले हैं। और उनके Facebook प्रोफाइल पर जाएं तो बीजेपी के बड़े बड़े नेताओं और साथ ही केंद्रीय मंत्रियों की उनकी तस्वीरें हैं। ये यूपी भवन हो गया। यूपी भवन के अंदर चलेंगे तो जो आरोप लग रहा है, जिसके चक्कर में व्यवस्था अधिकारी और उनके साथ तीन और लोग सस्पेंड किए गए हैं, मामले की जांच भी की जा रही है। हम चलते हैं, हम दिखाते हैं आपको कि उस कमरे में जिस पर विवाद हो रहा है, ये आगे की तरफ चलते हैं। ये व्यवस्था अधिकारी स्वागत पटल का कमरा है, जहां पर उस दिन भी लोग बैठे थे। राकेश कुमार सिंह जो सस्पेंड कर दिए गए हैं। ये पहली मंजिल जाता है और इसी में जो कमरा नंबर एक सौ बाईस है, जिसको सत्ताईस तारीख को दिल्ली के चाणक्यपुरी पुलिस थाने में एक केस दर्ज होता है। जो साउथ की अभिनेत्री हैं, जिन्होंने मुकदमा दर्ज कराया है और जो खुद को हिंदू सेना का प्रवक्ता भी बताती हैं। हिंदू सेना के जो अध्यक्ष हैं वो जयपुर में रहते हैं, संगठन भी वहीं का है। जो आरोप लग रहा है वो महाराणा प्रताप सेना के अध्यक्ष राजवर्धन सिंह परमार, जिनका मैं बार बार कह रहा हूं कि वो हरदोई ज़िले के रहने वाले हैं, यूपी में हरदोई ज़िला पड़ता है। ये देखिए, ये फर्स्ट फ्लोर है, एक सौ इक्कीस से एक सौ तेईस, यानी कमरा नंबर एक सौ बाईस। इस कमरे को सील कर दिया है दिल्ली पुलिस ने। यहाँ से फॉरेंसिक जो एविडेंसेज होते हैं, सबूत, वो इकट्ठा किए गए हैं। उस कमरे की पूरी निगरानी की गई है। ये एक सौ बाईस नंबर का कमरा है, जो सी सी टी वी फुटेज लगे हुए हैं यूपी भवन में। उस कमरे में ये बताया जा रहा है कि इसी कमरे में बारह बजकर बाईस मिनट पर आरोपी राजवर्धन सिंह परमार और साथ ही वो जो लड़की जो साउथ की अभिनेत्री बताई जाती है, दोनों इस कमरे में आते हैं। सी सी टी वी फुटेज में भी दिख रहा है। दोपहर एक बजकर पाँच मिनट पर तारीख छब्बीस और दोनों निकल जाते हैं। आरोपी का ये कहना है कि वो उस दिन निकला तो दोनों साथी गाड़ी में निकले। घटना छब्बीस तारीख की है, मुकदमा सत्ताईस तारीख यानी अगले दिन दर्ज कराई जाती है। सत्ताईस तारीख को ही यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ यहीं दिल्ली में थे। उस दिन नीति आयोग की गवर्निंग बॉडी की बैठक थी और इसीलिए ये मामला उनके सामने रखा गया। उसके बाद कार्रवाई हुई। सरकार के तीन कर्मचारी जो व्यवस्था अधिकारी समेत सस्पेंड किए गए, एक आउटसोर्सिंग वाला भी सस्पेंड किया गया। घटना के बारे में बताया जा रहा है कि अभिनेत्री जो साउथ की बताई जा रही हैं, उन्होंने दावा किया कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपनी बात रखेंगी। आरोपी ने भी कहा है कि वो पच्चीस तारीख को ही पहली बार मिला था, यानी घटना छब्बीस तारीख के इस कमरे की। पच्चीस तारीख को एक राजवर्धन सिंह राजू, जो उनके दोस्त हैं, कांग्रेस के नेता हैं, हरदोई के रहने वाले हैं, उन्हीं के फ़ोन करने पर पच्चीस तारीख को मुलाकात हुई दोनों की। आरोपी के कहना है कि उसी के घर पे मुलाकात हुई और फिर छब्बीस तारीख को इसी एक सौ बाईस नंबर कमरे में दोनों आते हैं। लड़की ने आरोप जो लगाया है, एफ I R जो दर्ज कराई है, उसमें ये है कि वो आरोपी नंगा हो गया और उसने यौन शोषण, छेड़छाड़ करने की कोशिश की। I P C की धारा तीन सौ चौवन, चौवन ए, पाँच सौ छः के तहत मुकदमा भी दर्ज कराया गया है। आरोपी का कहना ये है कि जब वो यहाँ आया था तो उस दिन उसने यहाँ प्रेस रिलीज बना रहा था। उस प्रेस रिलीज में उसने अखबारों में वो छपा भी है, जिसमें उस अभिनेत्री को बिग बॉस में शामिल कराए जाने की महाराणा प्रताप सेना की तरफ से अपील की गई थी। वो अखबारों में छपा है, वो सबूत के तौर पर ये कह रहा है। तो पूरी कहानी बेहद दिलचस्प हो गई है। अभी तक अभिनेत्री जो बताई जा रही है, जिसने मुकदमा दर्ज कराया है, उसने Twitter पर जाकर ये बात कही है कि वो इस बारे में खुलासा करेंगी, लेकिन अभी तक उन्होंने कुछ नहीं कहा है। लेकिन जो बेहद सुरक्षित यूपी भवन, जहां बड़े बड़े सीनियर अधिकारी रहते हैं और जनप्रतिनिधि रहते हैं, वहां इस तरह की घटना हो जाए, आरोप लग रहे हैं, ये बेहद गंभीर आरोप हैं। दूसरी बात, राजवर्धन सिंह परमार को आखिर कमरा कैसे दिया गया, क्योंकि वो इसके लिए एलिजिबल नहीं थे। तो सवाल ये उठता है, उसमें जो कहा जा रहा है कि उन्होंने कहा कि कोई सीनियर अधिकारी कमरा लेंगे तो वो कमरा देखना चाहते हैं, इसीलिए उनको एंट्री दे दी गई। लेकिन ऐसे ही किसी को कमरे में एंट्री कैसे दे दी गई, वो घंटे भर तक कमरे में कैसे रहा, तो बहुत सारे सवाल हैं जिनके जवाब आने बाकी हैं।